नमस्कार दोस्तो टेकनिकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज हम अन्बॉक्सिंग और कमपेरिजन करने जा रहे हैं रेडमी और रियल मी कमपनी के स्मार्टफॉन की जिसमें हमारे पास है रेडमी 13 स्रीज का 13C और रियल मी नार्जो N स्रीज का N53 तो देखते ह आज इन दोने स्मार्टफॉन में से कौन सा स्मार्टफॉन आप के लिए रहता है सबसे बेस्ट फरस्ट अब दोनों स्मार्टफॉन के प्राइज से सुरुवात करते हैं दोस्तो आजकल स्मार्टफॉन के जो प्राइज है वो अप डाउन होते रहते हैं कभी कोई ठिकाना नहीं रहता, Redmi 13C को flip card sale कर रहा है 8770 रुपे में, वहीं Amazon इसे sale कर रहा है, 8999 रुपे में वहीं पर अगर आ जाती है sale, तो ये smartphone आपको 8000 रुपे तक की range में भी मिल जाता है, नार जो N53 इसका तो क्या कहना दोस्तों, अभी हाली में sale देखी होगी, आपने Republic Day sale, जिसमें ये 7000 रुपे का हो रखा था, लेकिन अभी इसे flip card sale कर रहा है, 8570 रुपे में, और 8999 रुपे में Amazon sale कर रहा है जाद अतर इसे Amazon sale करता था, लेकिन अभी Amazon ने इसकी price सीधे 8999 रुपे कर दी है तो दोस्तों, मेरे इसाब से तो जब नया smartphone लेने का प्लान बनाते हो, तो पहले थोड़ा research जरूर कर ले, जल्दबाजी में मत purchase कीजिए, बाकि दोस्तों, अलग-अलग color के box आते हैं, red color का है, red me का, और narjo का है, blue color का white phone में सारी details को mention किया है back side में कुछ highlight features जिनके बारे में हम आगे चर्जा करेंगे चलिए दोस्तों, फड़ावट से दोनों smartphone के box को open कर लेते हैं और box accessories पर नजर डालते हैं तब तक आप भी channel पर first time visit कर रहे हो, तो subscribe जरूर कर दीजे ऐसी videos आपके लिए यहाँ पर regular आती रहती है, तो 13C से सुरुआत करते हैं, सबसे उपर smartphone इसे फिलाल साइड रखके अंदर एक box दिखता है, जिसके back side में SIM ejector pin अंदर quick start guide user manual है cover इसके साथ अलग से purchase करना पड़ेगा, box में देखिए दोस्तों एक छोटा size का charger adapter और और normal सा charger है, 10Watt का 5V2A की output rating इस charger से मिलती है box पर आपको दिखेगा 18Watt fast charging support यानि कि 18Watt का जो charger है वो हमें खुद अलग 500 से खरीदना होगा, तो कंजूशी करते हैं यह company वाले, जब इतने का smartphone दे रहे हैं तो charger देने में क्या जाता था इनका बाकी दोस्तों type A to type C USB केविल मिल जाती है, केविल की length और quality भी average दी गई है, वही नार्जो N53, इसमें सबसे उपर एक mini box feel the power लिखा हुआ है, power को feel करते हुए आगे बढ़ते हैं, और इस box के अंदर देखें तो कुछ documents, quick start guide, user manual, phone को safety देने के लिए यहां मिल जाता है, आपको flexible transparent silicon का अच्छी quality का cover है, 100-800 रुपे बच रहे हैं cover के मिल जाने से, इसके बाद रखा हुआ है smartphone, इसे फिलाल side रखके, अंदर देखें दोस्तों, एक बहुती बड़े size का charger adapter यहां दिया गया, और यह दोस्तो 33 watt का super book charger है जो कि mobile को आदे गंटे में 50% charge कर लेता है तो यह बढ़िया है कि यहां पर आपको ज़्यादा watt का charger मिल ला है, नहीं तो यह अलग से purchase करने में 1000 रुपे का बढ़ता है दोस्तों तो, यहां पर यह 1000 रुपे भी बच रहे हैं USB cable की quality भी अच्छी लग रही है type A to type C, USB cable आपको यहां भी मिल जाती है अब हमारे सामने हैं दोनों स्मार्टफोन इस तरफ हमने रखाया N53 को और 13C को रखाया इस तरफ जिससे आपको easy हो जाए समझने में तो दोनों स्मार्टफोन के front look को देखे दोस्तो, size दोनों का लगभग एक जैसा लग रहा है दोस्तो दोनों ही स्मार्टफोन drop nose display के साथ आते हैं और दोनों पर कोई भी pre-applied scratch guard नहीं मिलता है थोड़ा सा चोड़ा 13C आपको मिलेगा दोस्तो यहां पर दोनों स्मार्टफोन की power को मैंने एक साथ on किया था नर्जो N53 कितना fast on हो गया है इन्हें फिल Redmi 13C हाथ में जादा बड़ा feel होता है back panel देखें दोनों स्मार्टफोन के willful flat plastic polycarbonate body के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफोन के back panel सबसे पहले 13C का back panel देखें दोस्तो light का reflection काफी कमाल का देखने को मिलता है glass like finishing यहाँ पर दी गई है दोस्तो लेकिन scratches आ सकते हैं दोस्तो glass body नहीं है cover हमेसा लगा के रखें नीचे Redmi की branding की गई है और उपर जो camera module है वो काफी कमाल का आपको देखने को मिल जाता है ये frame भी अच्छा लग रहा है और दो बराबर size के lens नजर आ रहे हैं जिन में अलके से उठे हुए हैं दोनों lens लेकिन मिलेंगे तीन camera दोस्तो उपर के lens में single camera fit किया गया है नीचे दो camera आपको मिलते हैं वहीं पर जो Narjo N53 है दोस्तो ये भी आपको काफी stylish finishing के साथ मिलता है यहां light के reflection में काफी अच्छे design आपको नजर आएंगे जो काफी बढ़िया लग रहे हैं नीचे Narjo की branding की गई है camera module तो इसका iPhone के जैसा देखने को मिलता है तीन बराबर size के बड़े बड़े lens बिल्कुल iPhone के जैसे रखे हुए है और यह जो camera frame है iPhone के जैसे ही बना हुआ है दोस्तो हलका सा उठे हुए lens आपको नजर आ रहे होंगे तो दोनों ही smartphone में आपको mean primary camera 50MP का मिलता है यहां 2MP का micro sensor और तीसरा AI lens camera दिया गया है यहां पर आपको AI lens camera मिलता है बाकी LED flashlight यहां पर आपको दोनों ही smartphone में मिल जाएगी फ्रेंट में तो दोनों ही smartphone drop notch के अंदर दे रहे हैं 8MP का selfie camera दोनों smartphone के corner है चारो तरप से rounded और side panel है विलकुल flat जहां right side में मिलेगी power on key जास्ट टूपर volume rockers और finger pin sensor दोनों smartphone power on key पर ही दे रहे है उपर की side आपको 3.5 mm का audio jack 13C में मिलता है बाकी दोनों ही smartphone आपको नहीं secondary mic दे रहे हैं नहीं dual studio speaker Redmi company तो IR blaster तक देना बोल गई है जबकि पहले जो smartphone आते थे 19,000 रपे की range के उन में भी IR blaster मिल जाता था दोस्तो left side में sim tray और bottom में 3.5 mm का audio jack नार्जो ने दिया है बाकी दोनों आपको दे रहे हैं primary mic, charging jack और speakers आप दोनों की power को तो हमने already on करके रखा हुआ है आप सबसे पहले इनकी जो brightness है इसे 100% कर लेते हैं ताकि display और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए तो दोनों smart phone में brightness भी ठीक ठाक average मिलती है दोस्तो colors बढ़िया है यहाँ पर narjo n53 के और जो edge और bezels हैं दोस्तो वो ज़्यादा पतले narjo n53 में नजर आ रहे है Redmi के मुकाबले उपर से भी पतले हैं नीचे चिन दोनों में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी application home page पर आपको देख रहे हूँगी यहाँ पर हम दोनों smartphone का user interface देखे तो Redmi में home screen में right side में scroll करने पर narjo में scroll up करने पर सारे के सारे application नजर आते हैं Redmi ने फाल्टो के pre-install application और फाल्टो के games को folder में चिपा के रखाए यह देखे यह folder यह और एक folder यह हाला कि इनको आप uninstall कर सकते हैं दोस्तो इन से काफी कमाई हो जाती है इन company की यह जो pre-install application आपको दोनों smartphone में दिख रहे होंगे दोनों smartphone का touch जो है वो आपको smooth मिल जाएगा क्योंकि 90 hertz के refresh rate के साथ आते हैं दोनों ही smartphone same display size है दोनों का 6.74 इंच की HD plus IPS LCD मिल जाती है आप दोनों smartphone की height भी देखिए दोस्तो 168 mm की height आपको नार्जो में मिलेगी 167.3 mm की height आपको नार्जो में मिलेगी थिकनेस में काभी बड़ा अंतर है 8 mm की थिकनेस के साथ रेड में आता है जबकि 7.4 mm की थिकनेस के साथ नार्जो N53 आता है यानि कि ये काफी ज़्यादा slim smartphone है 182 gram का और ये 192 gram का दोनों के अंदर 5000 image की battery भी लगी हुई है और अब दोस्तो हम setting पे नज़र डालेंगे शुरुवात रेड़े मिठ हटिंसी से करते हैं एंटरफेस सेटिंग का कुछ ऐसा जहां सारे option आपको नजर आ रहे होंगे सबसे उपर है about phone section इसे open करें MIUI version 14 दिया गया है बगल में 128GB का mega storage इस phone में मिल जाता है जिसमें से लगबग 25GB तो अल्रेड़ी यूज हो चुका है बाकि आपको free मिल जाता है storage type eMMC 5.1 का दिया गया है बाकि आप चाओ तो expendable memory को 1TB तक इस phone में बढ़ा सकते हैं Android 13 के साथ आता है ये smartphone और Android 14 का व्यादा भी किया है company ने वो जब आएगा तब देखा जाएगा हलागी security update तो आते रहते हैं लेकिन दोस्तों जो Android update है उनके बहुत कम chance होते हैं company सिर्फ बोलती है करदी कुछ नहीं है 4GB RAM प्लास 2GB virtual RAM दी गई है इसमें RAM type है LPDDR4X और 2GHz का OctaCore processor मिलता है chipset आपको इसमें MediaTek Helios Z85 का दिया गया है price के साथ से एक अच्छा chipset मिल जाता है यह based है 12NM के fabrication पर और graphic Mali G50 के मिल जाते हैं वहीं पार आते हैं Narjo N53 के setting पर यहां setting का interface कुछ ऐसा देखने को मिलेगा normal सा interface है दोस्तों जो Realme का actual interface होता है उससे काफी हट के है दोस्तों क्योंकि इसमें Realme का UI है वो light वाला मिलता है दोस्तों यह tier edition वाला मुझे ज़्यादा कोई fast पसंद नहीं आता यह tier edition वाला जबकि इसका जो Realme UI 4.0 है वो ज़्यादा बैटर लगता है इसका about phone section भी देखे पूरी जानकारी इसके about phone section में भी नहीं मिलती है android 13 के साथ आता है यह smartphone 4GB RAM 64GB storage दिया गया storage के मामले में आदिप आ जाता है Redmi 13C से Redmi दे रहा है आपको 128GB का storage यहां 64GB का storage आपको मिलेगा दोस्तों बाकी expendable memory तो यहां भी आप 1TB तक बढ़ा सकते हैं और RAM type LPDDR4X आपको मिलता है 1.8 GHz का octa-core processor phone में दिया गया है chipset आपको इसमें ना ही qualcomm ना ही immediate है Unisog का मिलता है Unisog T612 का यह भी based है 12NM के fabrication पर और Mali G57 के ग्राफिक इस phone में मिल जाते हैं चलिए दोस्तों अब हम एक छोटी सी नजर इन दोनों smart phone के camera पर डालेंगे और camera quality को notice करते हैं किसकी ज़्यादा better निकल के आती है तो rear camera को open कर लेते हैं तो दोस्तों 50 Megapixel के camera हैं दोनों smart phone में camera में color तो दोनों smart phone आपको काफी बढ़िया दे रहे है personally ज़्यादा better फिर भी मुझे यहाँ पर NARGO N53 का camera लग रहा है दोस्तो zooming power 10x और Redmi में भी 10x का zoom support मिल जाता है और यह दोनों smart phone के full 10x zoom quality भी यहाँ पर आप notice कर सकते हैं ported का option दोनों में दिया गया है night mode मिल जाता है video mode में आप दोनों से 1080p में 30fps 720p में 30fps में video को suit कर सकते हो यानि कि full HD video suit करने का support मिल जाता है लेकिन 60fps का option नहीं मिलता 2K 4K तो दूर की बात है वही front camera देखें दोनों smart phone का तो 8 Megapixel के selfie camera अभी video mode में on और रुक है photo mode में आ जाते हैं तो देख सकते हैं पर front camera भी personally मुझे Narjo N53 का ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है जो actual natural color है वो Narjo N53 के camera से ज़्यादा better अच्छे तरीके से आ रहे है अलागे zoom support दोनों के front camera में आपको नहीं मिलेगा बाकि तो अपनी पसंद होती है आप देखें किसका front camera ज़्यादा better आपको लग रहा है तो friends overall देखा जाए तो दोनों ही smart phone अपनी अपनी विसेश कोवियों के साथ आते हैं क्योंकि दोस्तो 33 watt का super woke charger भी आपको इसमें मिल रहा है cover भी phone में मिल रहा है mobile का design भी काफी बढ़िया है iPhone वाली feeling भी यह देगा और यह जो आपको drop notch display दिख रही है दोस्तों तो इस पर अगर हम charger भी connect करेंगे तो यह जो पंचोल है फैल जाती है और dynamic island tribe की बन जाती है निकल के आ जाते हैं हालाकि Redmi 3C latest smartphone ने आली में launch हुआ है दोस्तों लेकिन 9000 पर फिर भी इस पर मत खर्च करना मेरे इसाब से तो मैं आपको सही जानकारी दूँगा यह नहीं को हूँगा कि आप यहां पर इतना पैसा लगई और फिर खरी दिया और कल के दिन सस्ता हो जाए और फिर आप मुझे को सो कि यार क्या बता दिया तो ने इतना मेंगर में पर्चेस किया आप दे किदर प्राइस कितना हो रखा है तो बाकि अपनी पसंद होती है अगर आप पहले से Redmi यूज करते आ रहे हो Redmi आपको पसंद आएगा Realme आपने यूज किया तो Realme का आपको पस करना दी कि जानकारी आप सबके जुरूर कुछ ना कुछ काम आएगी